नमस्कार दोस्तों, मैं हूं अन्वेष और आइए शुरू करते हैं अपना प्रोजेक्ट। तो लास्ट वीडियो में हम लोगों ने अपना यहाँ तक का काम किया था दोस्तों, जहाँ पे हमने इंसर्ट बॉक्स की जो हेडिंग थी वो लिख ली थी। तो अपने चलते हैं हम कोड एडिटर पे और देखते हैं कि क्या क्या काम हमने किया था। तो यहाँ पे आते हैं और देखिए कि ये जो डिव था हमारा पैनल हेडिंग की, ठीक है, ये डिव हमारा यहाँ से पैनल हेडिंग डिफॉल्ट जो स्टार्ट हो रहा है पैनल डिफॉल्ट, और इसकी पैनल की ये हेडिंग है, ठीक है, ये जो है वो पैनल की हेडिंग है। तो पैनल की हेडिंग जो एंड हो रही है जहां पे, वहीं से हमें इसके नीचे आना है, यहाँ पे जहां पे पैनल की हेडिंग जो है एंड हो रही है। तो इस पे कमेंट डाल देते हैं ना, कि जिससे आपको ये सारी चीजें क्लियर होती चले कि एक्चुअली हो क्या रहा है, ठीक है। तो यहाँ पे मैं क्या लिख देता हूँ कि पैनल हेडिंग, ठीक है, स्टार्ट, और उसके बाद मैं इसको यहीं से कॉपी कर लेता हूँ और पैनल हेडिंग जहाँ पे क्लोज हो रही है यहाँ पे इस पे लिख देता हूँ कि पैनल हेडिंग एंड, ठीक है, और इसको कंट्रोल एस करके सेव कर देता हूँ। अच्छा, ये होने के बाद में अभी हमें क्या करना है कि पैनल की जो बॉडी है वो यहाँ से बनानी है। तो इस पे हम डिव यहाँ के पे बनाते हैं, ठीक है, और उस डिव में लिखते हैं कि ये जो डिव है हमारी, इस डिव को हम एक क्लास देते हैं, ठीक है, और वो क्लास कौन सा होगा, पैनल बॉडी का, पैनल बॉडी का, ठीक है, पैनल बॉडी का एक क्लास हुआ और इस क्लास के अंदर हम एक फॉर्म क्रिएट करेंगे फ्रेंड्स, ठीक है। ये फॉर्म जो क्रिएट होगा हमारा, इस फॉर्म के अंदर हम इसकी एक क्लास लगाएंगे फॉर्म की, ठीक है। उस क्लास को यहाँ पे हम नाम देंगे फॉर्म हॉरिजॉन्टल की, जो कि एक बूटस्ट्रैप की क्लास होगी, फॉर्म हॉरिजॉन्टल, ठीक है, ओके, फॉर्म हॉरिजॉन्टल हो गया। और इसको मेथड देंगे क्योंकि इसमें डेटा पास होने वाला है, तो जाहिर सी बात है इसको मेथड देंगे हम पोस्ट का, ठीक है, और एक्शन देंगे हम सेम पेज पर, सॉरी एक्सेप्ट हो गया है, एक्शन देंगे हम इसके सेम पेज पर, ठीक है। इस तरीके से रहेगा अपना फॉर्म। अच्छा, अब इस फॉर्म के अंदर यहाँ पे हम सारे फॉर्म ग्रुप जो है अपने वो क्रिएट करेंगे। कैसे, एक डिव बनाएंगे यहाँ पे, ठीक है, एक डिव बना लेते हैं और इस डिव को एक क्लास देंगे यहाँ पे। उस क्लास को पहले करेंगे call MD3 and after that यहीं पे इसी के साथ हम एक और क्लास इसकी लगाएंगे कंट्रोल लेबल की, कंट्रोल लेबल, ठीक है। और उसके बाद ये तो वैसे लेबल के लिए होगा I think, एक मिनट यहाँ पे इसको हटा देते हैं, ये लेबल के लिए हमें लिखना होगा यहाँ पे। अभी तो हम सबसे पहले जो बनाएंगे वो क्लास फॉर्म ग्रुप की ही बनाएंगे, है ना, फॉर्म ग्रुप की बनाएंगे, ये क्लास हो जाएगी हमारी फॉर्म ग्रुप की, गुड, है ना। और ये क्लास यहाँ पे एंड हो रही है। अब इस फॉर्म ग्रुप क्लास के अंदर हम एक लेबल लिखेंगे, ठीक है, लेबल लिखेंगे और इस लेबल को हम सॉरी क्लास देंगे यहाँ पे, ठीक है, इस लेबल को क्लास देंगे कॉल MD3 की, और उसके साथ कंट्रोल लेबल का जो है क्लास लगाएंगे, जो कि ये सारी हमारी बूटस्ट्रैप की क्लास होंगी कंट्रोल लेबल की, ठीक है। और उसके बाद में यहाँ पे लिख देंगे उसका टाइटल, बॉक्स टाइटल, क्योंकि यहाँ पे हमें तीन चीजें लिखनी होगी। एक होगा हमारा बॉक्स टाइटल, एक होगा हमारा बॉक्स का कंटेंट यानी डिस्क्रिप्शन, और उसके बाद में एक सबमिट की बटन होगी, ठीक है। तो ये कुछ इस तरह से होगा। तो उसके बाद में यहाँ पे जो है ये लेबल हमारा जहाँ पे खत्म हो रहा है इसी के नीचे आते हैं, ठीक है, और यहाँ पे एक डिव और बना लेते हैं, ठीक है, इसी के साथ एक डिव और क्रिएट करते हुए चलते हैं हम, और उस डिव को हम नाम देते हैं यहाँ पे, इस डिव को हम यहाँ पे एक नाम देने के साथ पहले तो एक क्लास देंगे, क्लास कॉल MD3, ठीक है, कॉल MD3 के बजाय कॉल MD6 देंगे यहाँ पे, ठीक है, इसको कॉल MD6 देंगे। और उसके बाद यहाँ पे एक इनपुट टैग अपना लगाएंगे, इनपुट फील्ड जो हमारी रहेगी इनपुट, ठीक है, और इस इनपुट फील्ड का जो टाइप होगा हमारा यहाँ पे, उस टाइप को हम देंगे टेक्स्ट, ठीक है, टाइप टेक्स्ट देंगे, नेम देंगे इसको बॉक्स टाइटल का, बॉक्स टाइटल का, और इसी के साथ इसको एक क्लास देंगे यहाँ पे फॉर्म कंट्रोल की क्लास लगा देंगे कि जिससे ये एक अच्छी तरीके से शो हो यहाँ पे, है ना। अब देखिए यहाँ पे ये डिव हमारा क्लोज हो गया, ये हमारा फॉर्म ग्रुप की डिव है जो यहाँ पे क्लोज हो रही है, ठीक है, फॉर्म ग्रुप की। अब इसी को यहाँ पे एक कमेंट डाल देते हैं उठा करके कि फॉर्म ग्रुप कहाँ से स्टार्ट हो रहा है और कहाँ पे क्लोज हो रहा है, क्योंकि इसी फॉर्म ग्रुप को यहाँ पे लिख देते हैं फॉर्म, ठीक है, ग्रुप स्टार्ट, ठीक है, और यहाँ पे इसको कॉपी कर करके और यहाँ पे देते हैं कि फॉर्म ग्रुप हमारा जो है ये क्लोज हो रहा है, ठीक है, इस तरीके से। अब इसी फॉर्म ग्रुप को अगर देखा जाए तो इसी फॉर्म ग्रुप को हम यहाँ पे कॉपी कर लेते हैं और इसके नीचे आकर 1 2 टाइम पेस्ट कर देते हैं, तो ये भी 3 बन गए हैं। अब इसको कंट्रोल एस करके सेव करते हैं और यहाँ पे आके रिफ्रेश करते हैं तो ये बहुत ही उल्टा का सीधा सारा शो होने लगा है, ठीक है। अब इसको पहले चलिए चलते हैं और इसको हम सही करते हैं कि इसमें क्या प्रॉब्लम हुई है एक्चुअली में, ठीक है। अब इसमें डिव क्लोजिंग में ही दिक्कत हुई होगी I think, जो कि डिव है हमारी वो सही से क्लोज नहीं हुई होगी और इसी वजह से ये सारा जो है इस तरीके से शो होने लगा है। फॉर्म हेडिंग अगर हम यहाँ पे बात करें तो ये जो हमारी फॉर्म की हेडिंग थी वो यहाँ पे क्लोज हो रही थी, ठीक है। इसके नीचे हम आए, यहाँ पे हमने एक डिव बनाई, पैनल बॉडी की, ठीक है। और इस डिप को कहा कि ये देखो, पहले तो इस फॉर्म की स्पेलिंग हमने गलत कर दी, फॉर्म, ठीक है, FORM रहेगा, फॉर्म हॉरिजॉन्टल। एंड then अभी करके देखते हैं, मे बी सही हो जाना चाहिए इतने से ही। अभी देखो ये क्लियर हो गया, वो स्पेलिंग हमने मिस्टेक कर दी थी जिस वजह से ये प्रॉब्लम आई थी, तो ये ठीक हो गया है, ठीक है। लेकिन यहाँ पे अभी इसके टाइटल्स को सारे को हमें पूरा का पूरा चेंज करना पड़ेगा, क्योंकि यहाँ पे आप देख रहे हैं ना डिस्क्रिप्शन में हमें, अगर मैं डिस्क्रिप्शन की बात करूंगा तो डिस्क्रिप्शन में आपको एक टेक्स्ट एरिया देना होता है, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में एक आपको टेक्स्ट एरिया देना होता है। तो मैं चलता हूं, पहले तो फॉर्म टाइटल बॉक्स टाइटल यही रहने देते हैं, यहाँ पे लिखते हैं बॉक्स डिस्क्रिप्शन, ओके। तो ये पहला है हमारा, यहाँ पे देखा जाए तो बॉक्स टाइटल हो गया, ठीक है। और दूसरा रहेगा बॉक्स डिस्क्रिप्शन, ठीक है। और इसको मैं इनपुट फील्ड ये हटा करके, ठीक है, यहाँ पे देता हूँ टेक्स्ट एरिया, ठीक है। और इस टेक्स्ट एरिया में यहाँ पे इसको मैं एक नेम देता हूँ, क्या name, box underscore box DESC कर देते हैं, तो उससे डिस्क्रिप्शन हो जाएगा, है ना। और उसके बाद में ये करने के बाद इसको हम एक क्लास यहाँ पे देंगे, ठीक है। उस क्लास को नाम देंगे फॉर्म कंट्रोल, फॉर्म कंट्रोल। और उसके बाद में इसको रो देंगे, यहाँ पे रोज आपको मैंने पूरी चीजें सारी समझाई थी कि रोज क्या होते हैं, कॉलम्स क्या होते हैं, ठीक है। रोज यहाँ पे देंगे इसको 6 और कॉलम्स देंगे, कॉल्स जिससे कहेंगे, कॉल्स देंगे इसको यहाँ पे 20 90 कर दो, 90 कर दो, ठीक है। ये करेंगे, इसका हो गया बॉक्स टाइटल। उसके बाद में इसके नीचे यहाँ पे देखा जाए तो एक और हमने बना रखा है डिव, तो इसको हम टाइप यहाँ पे देंगे, इसका टाइप देंगे सबमिट का, ठीक है, टाइप देंगे सबमिट का। यहाँ पे नेम दे देंगे सबमिट, ठीक है, नेम दे देंगे सबमिट, ओके, नेम देंगे सबमिट। उसके बाद में इसकी वैल्यू देंगे इंसर्ट बॉक्स की, यहाँ पे एक वैल्यू इसको देंगे इंसर्ट बॉक्स की वैल्यू, एक मिनट, ठीक है, वैल्यू देंगे इंसर्ट बॉक्स, ठीक है। और ऐसे करके इसको हम कंट्रोल एस करके सेव कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे आके इसको रिफ्रेश करेंगे, ठीक है। तो ये देखिए कुछ इंसर्ट बॉक्स की तरीके इसकी वैल्यू जो है यहाँ पे बन गई है। और इसी के साथ यहाँ पे इसको हम एक क्लास भी देंगे अगर देखा जाए तो, क्योंकि अगर इसको हम क्लास नहीं देंगे तो वो थोड़ा सा अच्छा नहीं शो होगा। देखिए एकदम व्हाइट व्हाइट शो हो रहा है ना, तो इसको एक क्लास दे देंगे यहाँ पे। ये जो फॉर्म कंट्रोल की क्लास है, एक्चुअली ये फॉर्म कंट्रोल की क्लास तो हम रहने देते हैं एज it is, but इसके साथ ही साथ यहाँ पे एक और क्लास लगा देते हैं btn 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 primary की, ठीक है। और उसके बाद फॉर्म कंट्रोल कर देते हैं। अब कंट्रोल एस करके सेव कर दिए और यहाँ पे आके इसको रिफ्रेश किए तो अभी देखो ये बढ़िया शो होने लगा है, ठीक है। तो ये जो हमारा फॉर्म है ये पूरा बनके इस लेवल तक यहाँ तक तैयार हो गया है। तो चलिए मिलते हैं अगले वीडियो में, आगे का जो काम है उसको कंटिन्यू करते हैं। तब तक के लिए बाय बाय।